तेने कई हूँ, मुर्ख साथे चालवा करता एकला चालवू वदुसारो जो तमें इच्छो तो तमें सचेतन रिते आज सांजे विक्सित थी शको छो मनुशे शूँ बनी शके तेनी कोई सीमान थी आए एवी वस्तूचे के जी दरेक मनुशे करवी जोईए पच्छी साथे होवूं खुबच फड़दा ही रहे शे जारे गौतम बुद्धुने पुछ वामा आव्यू के शूँ एकला चालवू सारूं के कोई नी साथे तेमने कईयूं मुर्ख साथे चालवा करता एकला चालवू वधू सारूं वेल आद तेमने कईयूं छे मैं नहीं तेमने पूरी खातरी हाती के मातरा एक मुर्खज तमारी साथे चाल छे तेथी तेमने कईऊं के मुर्ख साथे चालवा करता एकला चालवू वधुसारू आ देश मा एवी कहवत छेके जारे तमें टूंकी याने जड़पी मुसाफरी करवा मागता हो तेरे एकला चालो जैरे तमें लांबी मुसाफरी करवा मागता हो तेरे कुईनी साथे चालो परन्तु महत्वनी वाद ए छे कि तमारी साथे कौन चाली रहो छे कुईनी साथे होवू हमेशा सारी वाद नथी होती घणी वकत साथे होवू त्रासरूप बनी शके छे तो सवती पहला सिवाई के तमें जोडिया हो आने हो तो पण आपने एकला आविये छी है और एकला जिये छी है जो कोई व्यक्ति जानतू नथी कि पोतानी साथे के विरीते रहवू तो पच्छी बिजा कोई साथे रहवू घणू त्रासरूप बनी शके छे आपने उडखवामा आवे छे एक हिुमन बीइंग्स तरीके हिुमन बीइंग्स नो अर्थ छे अन्या दरेक प्राणी जे कई छे ते फक्त ते जे करे छे तेना कारणे छे परन्तू एक हिुमन बीइंग मत्र होई शके छे जे मनुष्यनो एक अनन्य गुण छे के आपने फक्त होई शक्किये छी ये तेना वर्थ ये छे के आपने विवश्थ ही ने कार्यों नथी करवा पड़ता आपना कार्यों जागरूपता अने विवेक पूर्णा छे परन्तू सामने रिते जारे लोको भेगा थाये छे सामने रिते ते वो विवश्थ ही ने बदा कार्यों करे छे ते कोई संगठन होई शके छे जा कार्यानों कोई उद्देश्य होई शके छे अथवा ते एक गेंग होई शके छे जया वड़ी वधारे उद्देश्य वाड़ा कार्यों होई शके छे अथवा ते भीड होई शके छे जयमा विवश्था पूरुण कार्यों थता होई शके छे तो मुलभूत रिते मनुष्य होवानों अर्थ ए छे के आपने आपनी अंदर उत्करांती ना ते बिंदुए पोंची गया होईए जो आपने इच्छी है तो आपने अहीं बस बैसी शक्या छी है होवू मत्र आपने विचारी शक्या क्या क्या आपने शू करवू जोईए अने शू न करवू जोईए आ चोक्कस थी व्यक्ति पर आधार राखे छे जैरे व्यक्ति वो बेगा थाई छे तेरे आपने कहीं है छीए आ अमें छीए बहु अचनमा पन तेम छता ते व्यक्ति वो छे जमने बेगा थाऊ पड़े छे एक इंडिविज्युल होवन और्थ हे छे के तमारा वदारे भाग करवा शक्के न थी तेनो और्थ एक है तमें मातर एक छो लोको पोतानी अंदर पोतानी जातना भागला पड़वा माटे अलग-अलग रीतो शोदे छे भारतनी 10,000 वर्षनी संस्कृति माँ आपने पोतानी जातना भागला पड़वा माटे विविट शब्दों नी शोद करी छे लोको माटे अहियां आत्मा, परमात्मा, अहंकार अने आने ते विशेनी वाद करवी खुबत सामन्य छे परन्तु दरेक संस्कृति नी आ माटे नी तिमनी पोतानी रितो होई छे जैरे वस्तु वो बराबर थही रही होई अने सारी वस्तु थही रही होई तेरे जोतामे लोकों ने पूछो तो तेव कहे चे हा ते मैं करियों छे जैरे वस्तु वो बराबर थती न होई जारे वस्तोवो खराब ठती व नाख्वामा आवे छे तो एक व्यक्तिनों मतलब छे के जोहूं एकदम शांदार छो तो ते हूँ छो जोहूं खराब छो तो ते हूँ छो तमें बदा शो तमें बदा 24 एक लाग शांदार हो छो हेलो शो तमें 24 एक लाग एकदम शांदार हो छो ना ना क्यारेक शांदार, क्यारेक खराब, क्यारेक सुन्दर, क्यारेक गंदा ते ठीक छे जो आपने समझ ये के हुँ खुदज एकदम शांदार बनवा सक्षम छू अने हुँ खुदज बिजीक्षणे अत्यंतक खराब बनवा सक्षम छू त्यारे दिमे धिमे खराब होवानी क्षणों नी संख्या आप आपज घटती जाशे जो हूँ जो हूँ के जे शांदार छे ते हूँ छू अने जे खराब छे ते भारत में आपनी पासे घणा शब्दों छे ते मारा कर्मों छे हूँ छू करी शेको ना तमारे आने ठीक करू पड़ छे एक इंडिविज्योल होँ खुबज बहत्वों प्रुण छे तेनों अर्थ छे के तमारा वधारे भाग करवा शक्के न थी जो हूँ शांदार छो तो ते हूँ छो खराब छो तो ते हूँ छो जो हूँ सफ़र थाओ तो तो ते हूँ छो औने निश्वर थाओ तो तो ते हूँ छो तमारे आसरखो करू जोई है हुँ तमने फक्त एक सरल प्रश्ण पुछी रहो छो आनी अंदर किटला लोको छे हिलो तमारी अंदर किटला लोको छे एक, बे फक्त एक जो तमें एक छो तो तमें एक सामान्य मनवी छो जो तमें एक करता वदू छो तो कांतो तमें स्क्रिजोफेनिक छो अत्वा तमें कोई ना वश्मा छो कांतो तमने मनुचिकित सकनी जरूर छे कांतो भुवानी परन्तु तमें जोशो के जारे वस्तुव बराबर रिते ना थाए तेरे दोशना ख्वा माटे अन्य व्यक्ति क्याक्ति एक पॉप अपनी जमावी जैशे तो एक व्यक्ति बनवानो अर्थ ए छे के तमें ते बधा पॉप अपस ने खतम करीने कहो आजे हूँचू तेना घणा परी मणों छे जो हुए ना जोओ के आएक व्यक्ति छे तो हुँ तेना वधारे भागना करी शकूँ तो पची रुपांतरण नहीं थाए जो रुपांतरण नहीं थाए आने लोको तेवी स्थिती मा भेगा थाशे तो उकेलों मडवा करता वधु गडबड पेदा थाशे बधा प्राणियों एक साथे रहता होई चे पच्छी ते विविद जातना जंगली प्राणियों होई तेमाना मोटा भागना एक साथे फरे छे अरे वांदराओ पण जे आपना थी मात्र एक डगलू पाचल छे ते उपन टोडामा रहे छे ते फक्त मनुष्यज छे जे एकलो बेसी शके छे अने पुतानी जातने रुपान तरीत करी शके छे कारण के आ मनुष्य होवानों विश्यश अधिकार छे के आपने बस होई शक्ये छिए आ माटेश तमने हिउमन बीइंग कहे छे के तमें बीइंग एटले के होवा माटे सक्षम छो तमें कशुक करवानी विवश्ताती ग्रस्त अवस्थामा नथी जो तमें इच्छो तो तमें सचेतन रिते आ सांजे विख्षित थाई शको छो जो तमें इच्छो तो तेमा के लाखो वर्षो नथी लागता कारण के आपनी उतकरानती हवे जैवीक नथी आपनी उतकरांती हवे सचेतन प्रक्रिया छे अन्या दरेक जीव माटे ते निश्चीत छे खुद्रते बे रेखाओ निश्चीत करी छे जैनी अंदरज बिजा दरेक सजीव जीवे छे अने मरे छे परन्तु एकवारता में मनुष्य तरीके आवो पच्छी बस मातर निशे नी रेखाँ छे उपर नी कोई रेखा नथी मनुष्य शूँ बनी शके तेनी कोई सिमा रहती नथी तेथी आपने आपनी जातने लोकों साथे जोडिये ते पहला ते सारू रहशे के दर्रोज सवारे अथो अमारा जीवननों एक चोकत समय गाळो ते माटे अलग काड़ी ने जो तमे पोतानी साथे थोड़ो समय वितावी ने जुओ के आ केम अने कई रीते गई काल करता आ थोड़ू वदू सारू थाई शके छे आ जीवन ते गई काले जे हतू तेना करता वदू थोड़ू सारू जीवन के वरीते थी शके छे कारण के मोटा भागना लोको तेमनी जरूरी आतो माटे भेगा थाए छे जरूरी आतोने पूरी करवा माटे लोको भेगा थाए छे केटलाक लोको बेगा थाए छे कोई उद्देश्य के कोई योजनाने परिपूर्णा करवा माटे केटलाक लोको खावा पीवा आने साथे रहवा माटे बेगा थाए छे करण के ते ओ एकला रही शक्ता न थी आ दरेक मनुश्य ए एक वार्तो करवूत जोई है के अमुख समय गाडा माटे तमे एक काम करो बस 24 लाक दरेक काम पड़तू मुखो आजे नी आजे तमे तेरे लोको वच्चे छो तमे अमुख समय विराम लो फक्त 24 लाक माटे अने ना तो कई वांचो ना तमे टेलीविजन जोओ के ना फोन नो उप्योग करो मात्र तमारा रूम मा बेशो सतर करीते उंगमा नहीं अने जो तमे तमे तमारा मननी प्रक्रोती जोशो तो तमे पोते कैशो के आतो एक गांडो मानस चे कारण के मोटा भागना लोको माटे तेमनू मन कोई एक चोका स्वस्तुपर टकी शक्तू ना थी सिवाए के तेवो कोई प्रवरुत्ती मा होए तेवो बस सहज रिते ही रही शक्ता न थी वीवश अवस्थामा मानसिक प्रवरुत्तियो तेमनी चालूज रहती होए छे जैरे तमे आविस्तिती मा हो चो तेरे तमे बस होई ना शको तेनो अर्थ तमने एक ह्यूमन बीइंग कई शकाई नहीं बीइंग इटले फक्त होवू ज़रूरी छे फक्त त्यारे ज भिगात हवा थी गणो फाइदो थशे जो तमे पोतानी साथे कई रिते रहवू ते जानो छो तो बीजा साथे भिगात हवू खुबज फड़ दायक अने खुबज मुल्यवान बन छे तेनो अर्थ एक है आपने जागरू करिते भिगात हवा कर दो कि अने खुबज मुल्यवान बनता है